गोरेकपूर में शनीवार को 24 घंटी के अंदर कीवज 40 ने मरीज मिले हैं वहीं BID Medical College गोरेकपूर में इलाज के दोरान कोर्ना संक्रमित एक 50 वर्षी अधेर और 78 वर्षी बुज़ूर की मौत हो गई इसके बाद से जिले में संक्रमितों का आकड़ा 21,000 तीर्पन पहुच गया है इनमें 20,442 लोग ठीक हो चुके हैं जबकि मौत की संक्या 345 हो गई है वही जिले में एक्टिव केस की संक्या 266 रहे गई है इसकी पुस्टी सियमो डॉक्टर शुधाकर प्रसाद पान देने की है शनिवार को मिली कोरोना रिपोर्ट में शहर की बात करें तो 16 नए मरीज मिले हैं इन में ब्रह्मपूर, वेल घाट और सरदार नगर में एक गोला, उर्वा और खुराबार में दो दो और चरगावा में दस मरीज मिले हैं इसके लावा अन्य धाना चेत्रों में पांच मरीज मिले हैं इसके पुष्टी डॉक्टर सुधाकर प्रसाथ पांडे ने करते विए बताये कि जिन जगों पर कोरोना संकुनित परीश पाये गए हैं महाँ पर सिनिटाइजिशन का कारे कराया जा रहा है, साथ ये लोगों से विसेज सौधानी को बरतने की अपील की जा रही है दोगश की दूरी मास्क है जरूरी, समाजिक दूरी का करे पालन अपने और अपने परिवार को बनाए स्वस्त और सुरक्षित सीमो डॉक्टर सुधाकर प्रसाथ पांडे ने बताये कि इस बीमारी से बचने के लिए विसेज सतर्कता बरतने होंगी क्योंकि इसका वाइरिस ठंड में ज़्यादा असर करता है इसलिए लोगों को भीरबार से बसते हुए मास्क का इस्तमाल करना होगा जब तक कोरोना की वैक्सीन नहीं आ जाती है तब तक मास्की सबसे वड़ा हतियार है